बातरूम लिख नहीं होगा कुछ भी नहीं होगा और असान तरीका से हेलो मेरे यूटूब फैमिली आज आप लोको में एकदम असान तरीके से नैपी बनाना सिखाते हैं जो कि न्यूबोर्ण बेवी से लेके छे मैने तक हम लोग यूज करते हैं जैसे जैसे बच्चे बनाई बनाई ले ली हूँ 12 इधर से है और 12 इधर से है तो यह मैं ले ली हूँ कपड़ा व इसको मैं क्या करूंगी कि इस तरह से तिकोनी चमोसे की तरह आप असान तरीका एकंदम दस मिनट में आपको बन जागा इस तरह से करके और मैं शिलाई कर दूंगी यहां से यहा करेंगे इस कोर्णर से यहां तक दो इंच छोड देंगे इधर से भी शिलाई कर लेंगे इस कोर्णर से इस को मैं तक यह बराबर ऐसे करके बराबर कर लेंगे भी इसको हम वलट लेंग, अब् ions एक्दम आसान तरीका है फांस मिनट में आप बना सकते हो सिलाई वह कर सकते हो और मसीन से भी कर सकते हो कुछ इसमें परसानी नहीं है यहीं शीजर से ह 가장 पिच्कस से हमिसका कावर निकाल क्योंकρι उनपे एसे एसे करेंगे इसको इसे एक साथ कर देंगे यह कर देंगे पर यह दुसरे तरफ नहीं दिश्टाणी कर लें जब लेंगे तो अब यह हो गया ऐसे हो गया तो इसको दोनों को बराबर से इसे पकड़ेंगे इसे बराबर से पकड़ लिए फिर इसको ऐसे रखेंगे और इधर से एक को करेंगे और इधर से ऐसे दोनों को एक दुसरे को पलट देंगे दोनों सीधा एक तरफ से रखेंगे और दोनों अब इसको हम बच्चे को ऐसे डाल के और इधर से ऐसे करेंगे इधर से जैसा बच्चे के हेल्थ के हिसाब से आप इंचेज बढ़ाते जाहिए यह हो गया नियोग बेवी तो इसदम छोटे होते हैं तो इससे कोई यह नहीं है यह इसे बना लिए अभी तक तो आप लोग में देखा होगा रसी वाला या फीते वाला नैप की पाइपिन वाला लेकिन यह असान तरीका है यह अराम से बन जाएगा और बहुत ही अच्छा से और फिट आता है बच्चे को क्योंकि लिक नहीं होता बात्रूम लिक नहीं होगा कुछ भी नहीं होगा और असान तरीका से य और चैनल स्टीचेल